आओ पेड़ लगाएं। दादाजी अपने घर के सामने पार्क में पौधा लगा रहे थे। उसी पार्क में कुछ बच्चे भी खेल रहे थे। उनकी नजर दादाजी पर पड़ी। वे बोले, अरे चलो देखें दादाजी क्या कर रहे हैं। बच्चे उनके पास पहुंच गए। उन्होंने पूछा, दादाजी आप किस चीज का पेड़ लगा रहे हैं? दादाजी ने बताया कि वे अमरूद का पेड़ लगा रहे हैं। यह सुनकर बच्चे बहुत खुश हुए। उनमें से एक बच्चे ने दादाजी से पूछा, दादाजी आप हमें बताइए कि इन पेड़ों के लिए किन चीजों की जरूरत होती है? दादाजी बोले, बेटा पेड़ों के लिए मिट्टी, धूप, हवा और पानी की सबसे ज्यादा जरूरत होती है। फिर दादाजी ने बच्चों से पूछा, बच्चों तुम्हें इस पेड़ से क्या मिलेगा? बच्चे तुरंत बोल पड़े, अमरूद। हाँ, अमरूद के अलावा और क्या मिलेगा? बच्चे एक दूसरे का मुंह देखने लगे। फिर दादाजी ने उन्हें बताया, बच्चों पेड़ हमें फल फूल के अलावा छाया और स्वच्छ हवा भी देते हैं। पेड़ों से हमें लकड़ी मिलती है। पेड़ पानी बरसाने में भी सहायक होते हैं। इनकी शाखाओं पर पक्षी रहते हैं। बच्चों ने सारी बातें ध्यान से सुनी और बोले, दादाजी पेड़ हमारे लिए इतने उपयोगी हैं तो हम सब भी पेड़ लगाएंगे। आओ मिलकर वृक्ष लगाएं, अपनी धरती स्वर्ग बनाएं।